जनरली ये सिद्धांत है कि रात सोने के लिए बनी है और दिन जगने के लिए, काम करने के लिए। और ये बिल्कुल सही सिद्धांत है कि रात में यदि आप जगेंगे तो अजीर्ण होता है। ये कहा गया है ना कि चार मेन कारण, अत्यम्बुपानात् विषमाशनश्च संधारणात् रात्रि स्वप्न विपर्ययौ। यदि रात को नींद उल्टी हो जाए तो व्यक्ति कितना भी दिन में अच्छा खाना खा ले, अमृत ही खा ले, पचेगा नहीं। जिसको रात में नींद नहीं आती है उसको एसिडिटी बराबर रहती है और टॉक्सिन्स जमते हैं, स्किन खराब हो जाती है, ब्लॉटिंग होती है, एसिडिटी होती है, जॉइंट्स में दर्द होता है, यॉर्निंग होती रहती है, बॉडी हैवी होती है, एंड that is आम फॉर्मेशन। लेकिन आयुर्वेद बहुत प्रैक्टिकल शास्त्र है, very very approachable to the practical life. You cannot put life into black and white. आप जिंदगी को एक ही नजरिए से नहीं देख सकते। लाइफ is actually grey. तो देखिए, ऐसा नहीं है कि रात में सोना ही है, कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जहां पर आपको रात में भी सोना है लेकिन दिन में भी आप सो सकते हैं। वो क्या है, सुनिए क्या कहते हैं आचार्य योग रत्नाकर कहते हैं रस शेष अजीर्ण। रस शेष अजीर्ण क्या होता है? खाना पच गया है, मतलब डकार कोई नहीं आ रही है, लेकिन सर यदि भारी भारी हो तो इसका मतलब है खाना पच तो गया है लेकिन पूरी तरह नहीं पचा। ऐसी स्थिति में व्यक्ति को दिन में आधे घंटे सो लेना चाहिए, तो जो खाना है वो पच जाता है। That's a helping the process. इतना ही नहीं, व्यायाम प्रमदा अध्ववाहन रतः। जब व्यक्ति बहुत ज्यादा व्यायाम करता है, ओवर एक्सरसाइज करेगा, तो उसको दिन में थोड़ा सा सोने दीजिए। दूसरा, अध्ववाहन रतः, अध्व माने चलना, वाहन माने घोड़े की सवारी हो या रथ पर हो। इवन now days अब तो सब सड़कें बड़ी उबड़ खाबड़ कहीं कहीं पर हैं, thanks to Gadkari ji थोड़ी सी रोड वोड ठीक हो गई हैं, वरना तो ट्रैवलिंग के बाद में इतनी थकान हो जाती है कि आपको सोना चाहिए। प्रमदा, ये जो प्रमद है मतलब दुख की स्थिति, आदमी बेवजह का डिप्रेशन, जिसको आज आप कल जो एक स्टेटस सिंबल बना हुआ है ना, I am depressed, oh you are also depressed, I am also depressed, वो प्रमदा है हमारे यहाँ। उस स्थिति में भी थोड़ा सा उसको दिन में आप कितना भी मना कर लो वो तो सोएगा, थर्टी मिनट सोना भी चाहिए। और है क्लांता, बहुत ज़्यादा जब क्लांत हो गया हो, थकान हो गई हो। और अतिसारिण, डायरिया वाले को भी दिन में सोना चाहिए। शूलम श्वास त्रशा, जब व्यक्ति को बहुत ज़्यादा पेट में गैस का दर्द हो रहा हो, ब्लॉक हो, तो सोते ही एक स्पैज्म रिलीज होता है। और जब ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो, लंग्स की प्रॉब्लम में भी डे स्लीपिंग कही गई है, ज़्यादा नहीं, थर्टी मिनट्स तक करीब करीब, एक मुहूर्त मैक्सिमम फोर्टी एट मिनट्स। और तृषा, जब बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, पानी पीने पर भी प्यास नहीं बुझती। और परिगतान हिक्का, भाई साहब जिसको हिक्का आती है ना और पानी से भी नहीं खत्म हो रही है, हिक्कप्स आए जा रही हैं, आए जा रही हैं, दिन दिन भर जब हिक्का आती है तो व्यक्ति थक जाता है, उसको भी दिन में सो लेने से हिक्का थोड़ी सी कम होती है। मरुत पीड़ितान, जब भी वायु का रोग हो, जब सियाटिका हो, सर्वाइकल हो, ब्लॉटिंग ऑफ आमाशयगत वायु, पक्वाशयगत वायु, गृध्रसी वगैरह जैसे बताया गया है, उनको भी दिन में थोड़ा सोना चाहिए। और क्षीण कफ, जब कमजोरी आ जाए, ऑब्वियस है, कफ कम होगा तो बॉडी ड्राई होगी, थोड़ा सो लेंगे तो कफ बढ़ता है दिन में सोने से, कहा ही है। शिशु और वृद्ध को, बच्चों और बुढ़ों को भी दिन में सोने को कहा गया है। यदि आप इन बातों को मानते हैं और यदि आप रात्रि में जगे हैं तो भी दिन में सोइए, और रात में सोए हैं तो इन कंडीशंस यदि हो तो आप दिन में सो सकते हैं, पर इसका प्रमाण है एक मुहूर्त के अंदर।